जनता के हम लोगों ने अपने खास कार्यक्रम dangal में बात की थी बोकारो की। धनबाद लोकसभा का क्षेत्र है, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण विधानसभा का क्षेत्र है। ये अभी बीजेपी के कब्जे में है। यहाँ पे विरंची नारायण युवा विधायक हैं और रिकॉर्ड मतों से जीते थे। jharkhand में सबसे ज़्यादा वोट उन्हें ही मिला था 2014 के विधानसभा चुनाव में। लेकिन हम बात कर रहे हैं लोकसभा चुनाव की, लेकिन फिर भी बोकारो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर है धनबाद लोकसभा के लिए। और ब्रेक में जाने से पहले हम लोगों ने जब अपने अपने प्रतिनिधियों से बात की थी, उस वक्त अनिल सिंह जी ने कई ऐसे मुद्दे उठाए थे जो कि सत्ता पक्ष से पूछना चाहते हैं। तो इस सेगमेंट में हम लोग यही बात करेंगे, क्या आपके सवाल हैं और सत्ता पक्ष के हमारे यहाँ कमलेश रॉय जी हैं, वो जवाब देंगे। अनिल जी बताइए, आप इलेक्ट्रो स्टील की बात कर, अल्ट्राटेक सीमेंट की बात कर रहे
अल्ट्रा अल्ट्राटेक सीमेंट और रेलवे कारखाना की पहिया बनाने का मेमेंटो ऑफ jharkhand में इन्होंने दिखाया कि ये हाँ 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 जी जी हाँ जी जी जी।
बिल्कुल मोमेंटम jharkhand जो कि एक बहुत ही महत्वाकांक्षी कार्यक्रम था और तमाम अभी भी उपलब्धियां गिना रहे हैं, हाथी उड़ा था उस वक्त,
और अंकित मित्तल, अंकित अंकित मेटल कास्टिंग का जो इन्होंने प्लांट लगाने की बात कही थी, मैं उतने एमओए हुआ था, आप लोगों ने सबने देखा था कि आ, वो प्लांट लगाने की बात हुई थी।
एमओयू भी हुआ था।
मैं उतना नहीं जानना चाहता हूँ, मैं दो बात पूछना चाहता हूँ। चूँकि अल्ट्राटेक सीमेंट का एमओए साइन होकर करके अल्ट्राटेक सीमेंट, मेरा आरोप है और गंभीर आरोप है कि तीन करोड़ रुपया सांसद के बड़े सांसद के इशारे पे मांगे गए, जो अल्ट्राटेक सीमेंट प्लांट यहाँ से चला गया।
चलिए, सीधा सीधा आरोप है। कमलेश जी क्या कहेंगे, बहुत ही गंभीर आरोप लगाए हैं अनिल सिंह जी।
देखिए, कांग्रेस विपक्षी पार्टी है, आरोप लगाना स्वाभाविक है, लेकिन ये आरोप है बिल्कुल निरा हाँ ये बिल्कुल निराधार आरोप है, इस आरोप में कोई दम ही नहीं है।
नहीं, फिर भी जो भी आरोप है, अगर वो मिथ्या है, झूठा आरोप है, तो आप उसको उसको प्रूव भी कर।
जनता यहाँ जानती है कि माननीय सांसद पीएन सिंह इस चरित्र के अगर रहते तो पहले यहाँ जितनी कंपनियाँ चलती थी और कंपनियों को जो दुर्गति भुगतना पड़ता था बोकारो में, आज कोई अधिकारी और कोई कंपनी वाला नहीं कह सकता था जब पीएन सिंह का मेरे पास फ़ोन आया है। या
लेकिन एक बात, चलिए इस बात को मान भी लिया जाए तो आखिर ये फैक्ट्री यहाँ क्यों नहीं लगी अब तक?
ये तो कंपनी ने हस्ताक्षर हुआ, समझौता हुआ, कंपनी को कोई किसी चीज़ का प्रॉब्लम हुआ होगा या वो एग्री नहीं की होगी। बहुत सी एमबीए पर साइन होता है और उसके बाद कंपनी रिफ्यूज कर जाती है।
कहीं ना कहीं ये सरकार की ही तो नाकामी हुई ना सर, कि आखिर आपने जब एमओयू साइन किया, सब कुछ हुआ, लेकिन फिर वो धरातल पर नहीं उतर पाए।
हम हम पचास चीज़ पर साइन किए, चालीस चल रहा है। हो सकता है एक दो कंपनियां अपना सुविधा के अनुसार नहीं लगाई होगी, उसका उसका समस्या है, लेकिन किसी पर निराधार आरोप लगाना अनिल सिंह जी से मैं कहना चाहूँगा कि बिना प्रूफ का, बिना किसी साबूत का, इसी तरह किसी को कुछ कह दीजिएगा तो आसान बात है। हम कह देंगे जो अनिल सिंह तो पाँच लाख मांग रहे थे तो कंपनी वाला भाग गया, तो क्या उसको सही माना जाएगा?
चलिए, यहाँ पे आरोप और प्रत्यारोप है, लेकिन हकीकत यही कि फैक्ट्री जो है वहाँ पर नहीं लग पाई। आप भी ब्रेक में जाने से पहले कुछ पूछ रहे थे हमारे सत्ता पक्ष के प्रतिनिधि से।
मैं हमारे भाजपा के साथी हैं, उनसे मैं पूछना चाहता हूं कि आपने बहुत ही आसानी से कह दिए कि हमारे जो सांसद हैं बहुत ही लोकप्रिय हैं, तो इनसे मैं पूछना चाहता हूं कि आज तक ये कितने गांव का दौरा किए और कितने लोगों से इनका अपना समस्या का समाधान किए। लोग जो है उनसे मिलने के लिए तरसते रहे, आज तक इनका कभी भी चेहरा दिखाई नहीं दिया। कभी कभार आते हैं तो शहरों में आते हैं और चले जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, चलिए चलिए हम पूछते हैं। इनका कहना ये है, इनके सवाल का मतलब है कि गांवों की अनदेखी हुई है। ऐसे बात भी सही है, 19 गांव अभी भी ना तो पंचायत में है ना निगम क्षेत्र में है, उन वो जो सरकारी योजनाएं उनका लाभ ही वो नहीं ले पा रहे, तो कहीं ना कहीं ये तो नाकामी है सरकार की, सत्ता पक्ष की, सांसद की, विधायक।
देखिए, गांव की जो बात कर रहे हैं, मुझे हंसी भी आ रही है, किस आधार पर ही कह रहे हैं कि गाँव में जो है सांसद महोदय का आगमन नहीं हुआ है। पहले ट्रांसफार्मर गाँव में जलता था तो ट्रांसफार्मर उसी तरह छः छः महीना तक बिजली नहीं आती थी गाँवों में। और सरकार थी उस समय जेएमएम की और वहाँ कांग्रेस की सरकार थी, कोई पूछने वाला सूद लेने वाला नहीं था। अधिकारी पैसे मांगते थे, अब मुँह मांगा पैसा दे करके तब लगता था ट्रांसफार्मर। आज गांव हो या शहर हो, एक आवाज़ अगर होता है जब मेरे यहाँ ट्रांसफार्मर जल गया है तो वहाँ विधायक हो या सांसद हो, किसी के माध्यम से हो, सारे जगह जाते हैं। और गांव में मैं कहना चाहूँगा, संतोष भाई अभी जेएमएम के कहे थे चंदन क्यारी की बात, तो मैं कहता हूँ चंदन क्यारी में वहाँ के जो जनता है बुद्धिजीवी है, सब समझती है, जानती है। पिछला बार सांसद खड़ा हुए थे, उसके डेढ़ा मत दोबारा दे करके उनको सांसद लोकसभा भेजा। अगर नहीं जाते, हम तो लगता है एक सप्ताह में एक बार चंदन क्यारी और बोकारो ग्रामीण क्षेत्र का उनका दौरा होता है।
चलिए चलिए, जाहिर सी बात है विपक्ष जो आरोप लगाता है सत्ता पक्ष उसका खंडन करती है। हमारे साथ बोकारो की जनता भी है, हम चाहेंगे कि वो भी सवाल पूछें और हमारे जो प्रतिनिधि हैं वो जवाब दें। आपके सवाल किसी से भी हो सकते हैं, चाहे वो सत्ता पक्ष के हों विपक्ष के भी हों। मैं अनुरोध करूंगा कि मुद्दे आप स्थानीय लीजिए, जो यहाँ के स्थानीय समस्याएं हैं उनके बारे में बात कीजिए, राष्ट्रीय समस्याओं के बारे में बात करने के लिए कई और भी प्लेटफॉर्म है। जी बताइए, क्या कहना चाहते हैं? खड़े हो जाइए प्लीज़।
सबसे पहले जोहार। मैं कहना चाहता हूं कि भाजपा सरकार सिर्फ बड़े-बड़े वादे करना और बड़े-बड़े सपना दिखाना वो उनका काम है। आज आयुष्मान भारत का जो कार्ड बना है वो कार्ड सभी प्राइवेट हॉस्पिटल में माने ही होता है, एक्टिव होता है, तो हमारे बीजीएच में क्यों नहीं होता है? हमारे और जो यहाँ पर मतलब पब्लिक जनता है वहाँ जाता है आयुष्मान कार्ड लेके तो वो बीजीएच में अप्रूव नहीं करता है। वो चीज़ हम चाहते हैं कि वो अप्रूव करे और कहता है कि हमने ये किया वो किया, ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ उनका झूठे वादा झूठे विकास करना यही चीज़ है और कुछ नहीं है।
चलिए चलिए हम पूछते हैं, जवाब पूछते हैं कि जो आयुष्मान कार्ड जो बीजीएच की जिसकी ये बात कर रहे हैं उसमें ये लागू नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से जो कई गरीब हैं जो कि सरकार का लक्ष्य है आयुष्मान के तहत उसका लाभ वो नहीं ले पा रहे हैं।
देखिए, अभी बीजीएच नहीं है, इसके लिए बोला माननीय सांसद और विधायक प्रयास में है जो बीजीएच जुड़ जाए और कई अस्पताल ऐसे जुड़े हुए हैं जहां लोगों को लाभ मिल रहा है। हम तो पूछते हैं जो कम से कम इस सरकार में गरीबों को पाँच लाख रुपया लाभ जो इस सरकार दे रही है, क्या पिछली सरकार सोची थी क्या जो गरीब अगर बीमार हो जाएंगे तो उनके इलाज कहाँ से होगा? ये सरकार इतनी चिंता तो की जो गरीब खा लेंगे कमा लेंगे, लेकिन अगर बीमार हो जाते हैं उस समय उनकी स्थिति दयनीय हो जाती है। सरकार ने पाँच लाख रुपया का जो योजना चलाई है, अभी बीजीएच में नहीं है, लेकिन तुरंत यहाँ भी लागू होगा।
चलिए लागू होगा इनका कहना है। अ, जी अ, मंजूर जी,
ऐसा है कि हम आदरणीय कमलेश जी से इनकी सरकार चाहेंगे कि सबसे पहले इन लोग को शायद ये मालूम नहीं होगा कि हमारे औद्योगिक क्षेत्र में कितनी इकाई लगी हुई है। ये लोग मोमेंटो jharkhand के नाम से पूरे प्रदेश में हाथी उड़ा रहे थे और हम ये पूछना चाहेंगे कि मोमेंटो jharkhand के बाद इस बोकारो में कितने उद्योग लगे, और हम ये भी पूछना चाहेंगे कि जो उद्योग लगभग 400 उद्योग बालीडीह क्षेत्र में लगे हैं, इसमें इनकी सरकार के उदासीनता के चलते सारे उद्योग लगभग उद्योग जो है बंद पड़े हुए हैं। हम पूछना चाहेंगे कि सरकार इस पर क्या जवाब
बिल्कुल बिल्कुल बताइए, जो बालीडीह का जो मामला है लगभग तीस से चालीस उद्योग जो बंदी के कगार पे है, बंद पड़े हुए हैं।
ये उद्योग मैं पूछना चाहूँगा मेरे कांग्रेस के मंजूर भाई से कि ये उद्योग तीन बरस चार बरस में नहीं बंद हो गई है, ये ये बहुत दिन उस, उस पहले की सरकार के समय से ही इनकी स्थिति खराब थी, बंद हो गई है। लेकिन अभी जो है बीएसएल के भी एक साथी ने कहा था कि स्थिति जो है बहुत ख़राब है, तो मैं मानता हूँ जी स्थिति बहुत ख़राब थी, रोड भी बहुत ख़राब था, बिल्डिंग भी हो भस रहे थे, लेकिन अभी उसके प्रॉफिट जब कोई कंपनी घाटे में जाएगा तो मेंटेनेंस खर्च को घटा देगा। लेकिन अभी साथी लोग देख रहे होंगे कि सड़कों मुख्य सड़क बनना शुरू हो गया है। ये माननीय सांसद जी की वार्ता हुई थी कि अब तो आप मुनाफा में आ गए, अब सड़क को बनवाइए। तो देखिए मेन सड़क भाई लोग जा रहे हैं, मेरे आम जनता वो देख रहे होंगे मुख्य मुख्य सड़क बन रहा है और स्ट्रीट सड़क भी इसके बाद बनेगा। कम
नहीं, जाहिर सी बात है, लेकिन कहीं ना कहीं जो मजदूर हैं वो अभी भी बेरोजगारी के कगार पर है। एक ज़माना था कि जहाँ पे बीएसएल में पचास हज़ार से भी ज़्यादा मजदूर हुआ करते थे, लेकिन अभी उनकी संख्या घटकर लगभग चौदह हज़ार ही है, जिसमें कि और दस हज़ार मजदूर हैं वो ठेका पर है। कुछ और भी लोग हैं हमारे साथ जो कुछ पूछना चाहते हैं। जी बताइए, क्या आप कुछ सवाल करेंगे अपने प्रतिनिधियों से?
बोलिए। हमको नहीं बोलना है।
चलिए चलिए जी, मैं चाहता हूँ हाथ उठाइए अब तब। जी।
हमारे भारतीय जनता पार्टी के जो लीडर बैठे हैं, जो बोल रहे हैं, हम तो देख रहे हैं पूरे jharkhand में पूरा भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार है। bokaro में तो चास में तो कहना ही नहीं होगा। आप थाना चले जाइए भ्रष्टाचार, ब्लॉक चाहिए भ्रष्टाचार, हॉस्पिटल में कोई इलाज ही नहीं होता है। और चास ऐसा जगह है कहीं पर उन लोग का माने कोई स्कीम नहीं है, गाड़ी रोड में लगा हुआ है, ट्रैफिक कहीं भी कोई चौराहा में ट्रैफिक नहीं है। और हेलो, जुमला वाला झूठ बात बोलने से यहाँ का दर्शक धनबाद संसदीय क्षेत्र का इस बार नहीं होगा, इस बार यूपी का सरकार बनेगा।
चलिए चलिए ठीक है ठीक है, हम पूछते हैं जो भ्रष्टाचार का जो मामला है क्या कहेंगे आप? अभी बता रहे हैं वो चास में, चाहे bokaro की बात करें, तमाम सरकारी दफ्तरों में भ्रष्टाचार का बोलबाला। हालांकि ये एक बहुत बड़ी समस्या है, सिर्फ bokaro की नहीं, jharkhand की नहीं, पूरे देश की समस्या है। फिर भी क्योंकि आपकी सरकार जीरो, अ, कहा जाए टॉलरेंस की बात करती है,
ये जो कह रहे हैं समस्या सही है और bokaro की ही नहीं है, पूरे देश की समस्या है। इस पर सरकार अंकुश लगा रही है, लेकिन पूर्ण रूप से अंकुश लगा नहीं है। इनका भी जनता की आवाज़ है, मैं मानता हूँ, लेकिन अंकुश हमारे मोदी जी जो है वहाँ से शुरू किए हैं अंकुश लगाना, लेकिन अभी पूर्ण रूप से अंकुश नहीं लगा है। इस बार अगर सरकार बनेगी तो मुझे पूरा भरोसा है कि पूरा भ्रष्टाचारी लोग खुद अपने आप जो है सो साइड हो जाएंगे। अब भ्रष्टाचार
चलिए इस, इस बार सरकार बनेगी, थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। और इस बार कह रहे हैं कि इस बार बनी, दस साल का ये, अ, विजन जो लिया था। जी बताइए आपका क्या सवाल है?
हम सांसद महोदय के प्रतिनिधि साहब से एक सवाल करना चाहते हैं कि क्या वोट देना बहुत बड़ा जुर्म नहीं है? अगले बार भी आपने वादा किया था कि उन्नीस गांव जहां से हम बिलोंग करते हैं, विस्थापित गांव से, वो बोले थे कि विस्थापित का निराकरण होगा, इसका पंचायत का दर्जा मिलेगा। आज ना हम खाली वोट देने के काबिल हैं, ना हमें कोई सुविधा मिलती है सरकारी, ना यहाँ का सौतेला व्यवहार किया जाता है। बसंती मोड़ के बाद वो जो बोल रहे हैं स्ट्रीट रोड या मेन रोड में काम हो रहा है, देख लीजिए हॉस्पिटल में छिटपुट काम हुआ, उसके बाद इधर जहाँ से विस्थापित क्षेत्र शुरू होता है बसंती मोड़ के बाद, वहाँ ना उसका कोई मरम्मत होता है, ना किन्हीं का बात सुना जाता है। सांसद महोदय को तो गांव का नाम मालूम नहीं होगा, ना सांसद महोदय को हम लोग पहचानते हैं आज तक।
चलिए बिल्कुल सही बात है। जो उन्नीस गांव जिसकी हम, मैंने पहले भी बात की थी, ना निगम क्षेत्र में आ रहे हैं, ना ही वो, अ, ग्रामीण इलाकों में आ रहे हैं, ना योजनाओं का उन्हें लाभ मिल पा रहा है, जिस तरह से हमारे एक दर्शक ने भी पूछा।
हाँ सही बोले हैं, ये कुछ गांवों में इस तरह का स्थिति है कि उनको किधर से सुविधा नहीं मिल रहा है और गांव काफ़ी परेशानी है।
तो आखिर इसका उपाय क्या है, निराकरण क्या है, समस्या का निदान क्या है?
इसका उपाय तो विधानसभा में सांसद महोदय, विधायक महोदय आवाज़ उठाए थे इसके लिए कि उनके लिए या तो कहीं उसको ये किया जाए, लेकिन अभी तक कहीं निराकरण नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही उसका निराकरण होगा।
कहीं ना कहीं ना कहीं सरकार की नाकामी मानी जाए, क्यों?
सरकार की नाकामी तो नहीं कह सकते हैं, सरकार तो बहुत सारे ऐसे पॉजिटिव काम कर रही है जो आज तक नहीं हुआ था वो काम कर रही है। यहाँ पर मैं मानता हूँ कि कुछ विलम्ब हुई है।
चलिए मानते हैं ये, और एक तरीके से इस बात को इन्होंने स्वीकार किया। जी बारी बारी से जी बताइए, किससे आपका सवाल?
मेरा सवाल ये है कि हमारे जो बच्चे लोग पढ़ रहे हैं स्कूल में री एडमिशन से त्रस्त हैं, उसके लिए हमारी सरकार क्या कर रही है?
बहुत बहुत ही माकूल सवाल। प्राइवेट निजी विद्यालयों में री एडमिशन के नाम से दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये हर साल बच्चों को एडमिशन कराया जाता है। स्कूल कॉलेज में कॉपियों के दाम जो हैं वो पाँच हज़ार, ड्रेस के अलग दाम, यानी कि जो शिक्षा एक तरीके से कहा जाए तो चिकित्सा और शिक्षा के क्षेत्र में, अभी हमारे एक दर्शक ने शिक्षा की बात की है, अभी री एडमिशन का ये सीज़न भी चल रहा है अभी, क्या सरकार इस, इसके ऊपर कुछ अंकुश लगाएगी? हालांकि मुझे याद है कि विरंची नारायण ने भी ये सवाल को विधानसभा में एक बार उठाया था।
देखिए, ये बहुत अहम मुद्दा है, इस मुद्दा को उन्होंने उठाया है, ये हम लोगों को भी दिल में ये मुद्दा है और माननीय विधायक ने, आपको भी मालूम होगा कि इसको बहुत पुरजोर तरीका से विधानसभा में इसका उठाए थे कि जो री एडमिशन पर लोगों का शोषण किया जा रहा है इसको बंद किया जाए। सरकार इस पर कमेटी बनाई हुई है, लेकिन अभी इसका निर्णय नहीं हुआ है और री एडमिशन पर अभी अंकुश नहीं लगा है, लेकिन हमें उम्मीद है कि जल्द ही कमेटी रिपोर्ट देगी और अंकुश लगेगा।
चलिए इस बीच हमारे साथ जी
नहीं तो क्या बोल रहे हैं?
एक मिनट बता <coughs> इनका एक मिनट एक मिनट।
जी बोलिए बोलिए बोलिए।
इन सबसे पहले मैं तो बधाई देता हूं कमलेश भाई को कि इन्होंने बात को माना और एक्सेप्ट किया इतनी जनता के सामने कि भ्रष्टाचार है। नहीं, भ्रष्टाचार है, इन्होंने एक्सेप्ट किया कि पाँच साल में हम नहीं खत्म किए हैं, आने वाले पाँच साल में खत्म करेंगे, ठीक है।
चलिए अगले पाँच साल में खत्म करने की बात कर रहे हैं।
आज जो जो उन्होंने प्रश्न उठाया उसी पे मैं बात करता हूं कि री एडमिशन की बात। मैं पूछता हूं कि यहाँ गरीबों के बच्चों को पढ़ने के लिए सीबीएसई स्कूल खुले थे, खुले थे ना? और बीएसएल के स्कूल क्या नहीं नहीं हाँ मे, मेरी बात जवाब दे। बीएसएल बीएसएल के सारे स्कूल, बीएसएल के सारे स्कूल, एक मिनट, बीएसएल के सारे स्कूल बंद हो गए, बीएसएल के सारे स्कूल बंद हो गए। और दूसरी बात आपको मैं बता देता हूं, बीएसएल के सारे स्कूल बंद हो गए। हाँ, बीएसएल के सारे स्कूल बंद हो गए।
चलिए चलिए ठीक है ठीक है। मयंक सिंह जी, मयंक सिंह जी हमारे साथ विजय जी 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 मैं पूछता हूँ, मैं पूछता हूँ, हमारे दर्शक कुछ पूछ।
री एडमिशन की बात है सर, तो तमाम बुद्धिजीवी बैठे हुए हैं, कांग्रेस के, जेएमएम के, सब कोई। आप लगता है इन लोग क्षेत्र में घूमते नहीं है ना पेपर पढ़ते हैं। सरकार का नोटिफिकेशन है nine nine forty three oblique fifteen दो हज़ार पंद्रह के। आप रांची से आए भैया, इसको उठा के देख लीजिएगा। इसमें जो भी लिबरल था पहले री एडमिशन को लेकर के, जो यहाँ पे सत्तर सालों में जो एक व्यवस्था बनाई गई थी शिक्षा नीति, वही शिक्षा नीति थी।
जो कि मतलब हम लोग के पैकेट पे असर पड़ रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण, चलिए बिल्कुल बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है और ये सवाल, इस सवाल का जवाब भी हम पूछेंगे।
और ये नौ सौ तैंतालीस बाई पंद्रह जो ज्ञापन संख्या है।
इस बारे में विधानसभा में भी बात उठी थी, लेकिन अब तक इसका कोई निराकरण नहीं निकल पाया। हम अभी भी बोकारो में हमारे साथ कुछ जनप्रतिनिधि हैं, उनसे भी पूछेंगे। हमारे साथ बोकारो की जनता भी है और अलग-अलग राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि भी हैं, सत्ता के भी हैं, विपक्ष के भी हैं। कुछ लोग और भी सवाल पूछना चाहते हैं, जी पूछिए संक्षेप में।
मैं पूछ रहा हूँ कि अभी संसद जो है वो कभी हमारे ग्रामीण तरफ झाँक के देखा है कि ग्रामीणों का हाल क्या है, सड़क बना है कि नहीं, स्कूल चल रहा है कि नहीं, पीने के लिए पानी है कि नहीं, खाने के लिए खाना है कि नहीं, और इलाज करने के लिए दवाई पानी चल रहा है कि नहीं, कहाँ हॉस्पिटल है, कहाँ क्या है, कोई चीज़ का सुविधा नहीं है। अगर ग्रामीण में अगर गाड़ी घोड़ा का सुविधा दे देगा तो वहाँ का आदमी, वहाँ का आदमी जाके हॉस्पिटल में जाके इलाज कराएगा, वो चीज़ सुविधा ही नहीं दे रहा तो कहाँ से होगा।
बिल्कुल।
मैं भा, भाजपा के प्रतिनिधि से सवाल पूछना चाहता हूँ कि मोदी जी 2014 में बड़े बड़े वादे करके आए थे कि बेरोजगार को रोजगार देंगे और 15 लाख रुपया काला धन ला के देंगे और दो करोड़ बेरोजगार को रोजगार देंगे प्रत्येक वर्ष। तो मैं पूछना चाहता हूँ प्रतिनिधि महोदय से कि बोकारो में हम लोग रहते हैं, बोकारो में विस्थापितों का बहुत बड़ा समस्या है। सन 2016 में अप्रेंटिस का बहाली बहाली के लिए निकाला गया था, जिसका अभी तक 400 कोई नतीजा नहीं।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल हम पूछते हैं। हमारे साथ मयंक सिंह जी जुड़ गए हैं। मयंक जी बताइए क्या कहेंगे आप? एक तो हमारे एक दर्शक ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों की अनदेखी हुई है, हालांकि इससे पहले भी ये सवाल आया था। और दूसरी बात जो हमारे दूसरे दर्शक ने पूछा कि बेरोजगारी, आप लोगों ने वादा किया था कि दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे, सोलह की बात करें वो अप्रेंटिस,
पहली बात तो सभी लोगों के पास यही बात रहता है कि पंद्रह लाख।
नहीं नहीं पंद्रह लाख की बात, बेरोजगारी की, बेरोजगारी की बात करें, चलिए वो जोड़ दिया था हमने।
पंद्रह लाख मैं मैं बता देता हूँ, सभी लोग जो पंद्रह लाख का एक जुमला बन के रह गया है। क्या है कि मोदी जी ने कहा था कि विदेशों में इतना काला धन जमा है कि अगर वापस आ जाए तो सभी के अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया हो जाएगा।
चलिए खैर ये तो अमित शाह जी ने ही जुमला कह दिया था, अभी इनके सवाल का क्या जवाब देंगे आप?
ठीक है, अब इनके सवाल का जवाब ये है कि बेरोजगारी आज के दिन में मैं बताना चाहता हूँ कि जितना भी रोजगार इन पाँच सालों में उत्सर्जित हुआ है, इसके पहले कभी नहीं हुआ था। कारण कि हर जगह प्रोजेक्ट आए हैं, हर जगह प्रोजेक्ट डेवलप हो रहा है, बिल्डिंग्स बन रही हैं, प्लांट्स बन रहे हैं, रोड बन रहा है, एयरपोर्ट बन रहा है। इतना काम आज तक इसके पहले भूतकाल में कभी नहीं हुआ था।
चलिए लेकिन इनका कहना है 2016 में जो अप्रेंटिस की जो बहाली हुई थी उसका कोई नतीजा नहीं निकला, वो बात हवा में चली गई।
ये जनता माने 2016 अप्रेंटिस की विस्थापितों के बारे में मैं सिर्फ यही कहूँगा कि आप अपने बिचौलियों से बचिए। आपके बिचौलिए नेता इतने हैं जो आपको लूट खसोट के अपना घर और गाड़ी और बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं। ये इनके अपने इनके अपने बीच के लोग हैं जो इनकी बातों को वहाँ तक नहीं पहुँच के और पहले ही भेज देते हैं।
और और ये दूसरी बात दूसरी बात जो ग्रामीण क्षेत्र में जो मूलभूत सुविधाएँ हैं उसकी कमी है, जो सांसद महोदय हैं उनका कहना है कि शहरों तक ही आते हैं, बोकारो से घूम के वो चले जाते हैं।
जो मूलभूत नहीं, ऐसी बात नहीं है। हमारे सांसद महोदय, हाँ मैं सुन रहा था, हमारे सांसद महोदय, अब जरूरी तो नहीं है कि जब यहाँ ये जहाँ ग्रामीण में जब रहेंगे सांसद महोदय वहीं पहुँचेंगे, ये अपने ग्रामीण क्षेत्र में खुद कितना रहते हैं ये बताएँ।
आपके सामने हमारे दर्शक ने
और हमारे सांसद जी जब कभी भी किसी भी ग्रामीण क्षेत्र में जो भी कार्यक्रम होता है, किसी के यहाँ भी जाना और जो भी कभी बुलाया जाता है जरूर जाते हैं।
चलिए बिल्कुल बिल्कुल, और लोग भी हैं जो हमारे साथ सवाल पूछते हैं। जाहिर सी बात है कि जो सत्ता पक्ष के हैं वो अपनी जिस बहुत ही संक्षेप में।
देखिए, बोकारो स्टील सिटी जो है सब इसमें सबसे ज़्यादा अगर समस्या है तो विस्थापित की समस्या है। और जब ये लोकसभा चुनाव 2014 में हो रही थी उस समय आपके बीजेपी के नेता बड़े बड़े वादे किए थे कि विस्थापितों के अच्छे दिन आएंगे, लेकिन आज तक ना उन्नीस गांव को पंचायत में शामिल किया है और ना ही आज तक यहाँ के सीएसआर के द्वारा या तो नगर पालिका के द्वारा कोई सुख सुविधा नहीं दिया जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, बत्तीस हजार एकड़ जो जमीन थी उसमें सात हजार एकड़ अभी बेकार पड़ी हुई है, उसका कोई सदुपयोग नहीं हो पा रहा है।
जिससे यहाँ के जिसमें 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 और बहुत ही सारी बातें हैं जिसमें कि नियोजन भी बोकारो स्टील प्लांट में।
जी जी, ये सारी चीजें आगे उसमें। जी आप पूछिए, क्या पूछ रहे थे
बिल्कुल यहीं पर यहीं पर सेक्टर टू में 2014 के चुनाव के समय में राजनाथ सिंह साहब आए थे, जो वर्तमान में गृह मंत्री, उन्होंने कहा था कि जैसे ही मेरी सरकार बनेगी प्रदेश में और केंद्र में, सबसे पहले मैं विस्थापित की समस्या का समाधान करूंगा।
संक्षेप? चलिए
अभी अभी मयंक जी ने ठीक ही कहा, इनके बात से मैं सहमत हूँ। अभी कहा कि ये जुमला बन गया है, ये लोग इसको पंद्रह लाख वाला, लेकिन ये तो इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी ये बात को बोले थे, इसकी बात को दोहरा।
चलिए चलिए, जुमला जुमला जुमला, चलिए वही मैंने भी यही कहा था, बहुत शॉर्ट में शॉर्ट में शॉर्ट में। अभी देखिए जवाब भी चाहिए।
अभी मयंक जी बोला कि हम बिल्डिंग बनवा दिया है, सरकार रोड बना दिया है, मगर पब्लिक को चाहिए पानी पूरा खेतों में किसानों के लिए, पब्लिक को किसानों के लिए चाहिए बिजली, पब्लिक को और मेरे बात युवा को चाहिए रोजगार, कोई रोजगार
चलिए बिल्कुल मूलभूत सुविधाएं जो पानी बिजली सड़क, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मयंक जी, मयंक जी बहुत संक्षेप में, बहुत कम समय है, अपने सवाल सुन लिए, मैं दोहराऊंगा नहीं।
क्या है कि 10, 15, 20 साल से जो आपका विस्थापितों का जो भी समस्या है वो सरकार से है नहीं, वो बीएसएल से है। तो बीएसएल को तो कांग्रेस ने लूट खसोट के उसको एकदम, मैं मैं बता दे रहा हूँ, उसको लॉस ओ राज में भी है, ठीक है ठीक है, तो जिताया गया है तो उसकी के लिए
नहीं, लेकिन लेकिन सर सर आपकी सरकार है, अब केंद्र में भी है, राज्य में भी है। जवाब जवाब सुन ले, जवाब सुन लीजिए, जवाब जवाब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए। जब तक आप शांत नहीं रहेंगे जवाब कैसे सुनेंगे? आप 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 जी बताइए, जवाब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए।
जब तक सेल, जब तक सेल अपने लॉस से उभरेगा नहीं वो कहाँ से क्या कर लेगा। सेल तो अभी अपने लॉस से उभरने में पाँच साल तो लग गया उसको लॉस से उभरने में। अब जब सेल लॉस से उभर जाएगा तो सभी काम हो जाएगा, लेकिन लॉस से उभारने में जितने लॉस में था उस नियोजन के लिए भी जो बात है तो नियोजन
नियोजन नियोजन नियोजन के लिए, नियोजन के लिए जो बात आई थी उसमें
नियोजन का जो बात है तो नियोजन भी तभी होगा जब लॉस से हम उभर जाएंगे और नए लोगों को नियोजन देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, अभी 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 नुकसान में जा रही है जो कंपनी है जी।
पहले अभी चाचा जो, एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिए,
अरे सवाल है, पूछिए ना अपना सवाल
पहले चाचा बोले कि पानी का व्यवस्था एक सौ तिरानवे करोड़ का चास नगर निगम में एक सौ एक सौ तिरानवे करोड़ का योजना दिया गया है, पाइपलाइन बिछने का भी काम हो रहा है। दूसरा विस्थापित, विस्थापित का मामला बोले रघुनाथ दा, विस्थापित का मामला बोले ना, सुनिए सुनिए ना सर, अभी अभी सांसद की एक कमेटी, अभी सांसद की सांसद की एक उच्च स्तरीय कमेटी विस्थापितों के लिए और विस्थापित नेतृत्व को लेकर साथ में दिल्ली गए थे और स्टील मंत्री से मिले थे और वहां से आश्वासन भी मिला और अप्रेंटिस।
ठीक है, विस्थापित और पानी, सवाल सवाल आपका सवाल आपका सवाल क्या है?
मेरा कोई मेरा जवाब है ना।
जी जी बताइए, आप, आप, आप आपका सवाल क्या है? सवाल क्या, सवाल बताइए आप,
पहली बात मैं विपक्ष के नेताओं से पूछना चाहता हूं कि आपके किस नीतिगत,
आप सवाल पूछिए अपना।
मैं विपक्ष के लोगों से पूछना चाहता हूं कि आपके किस नीतिगत फैसले नहीं होने के कारण विस्थापन की समस्या आज तक बनी हुई है।
चलिए बिल्कुल बिल्कुल, सत्ता पक्ष और दोनों दोनों से सवाल है। आप, आप अभी अपना सवाल पूछिए संक्षेप में, अगर इसी से जुड़ा हुआ है तो।
विस्थापितों को क्यों नहीं अभी तक इथी किए हैं, हल किए हैं?
चलिए वही वही चलिए वही सवाल है, दोनों से ही है। देखिए ये ना तो सत्ता के लिए ना आपके लिए है, ये बोकारो के लोगों की समस्या है, चाहे वो सत्ता पक्ष के हो या विपक्ष के हो। जी बताइए,
एक मिनट आप लोग शांति से, एक एक
एक मिनट आरोप, मैं मैं चाहूंगा कि जवाब देने दें आप अनिल जी को भी। जी
एक मिनट, एक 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 मिनट सुनिए, पहले बात को सुनिए, एक मिनट सुनिए। हाँ, हमारे मयंक छोटे भाई ने कहा कि सेल की स्थिति खराब है, ठीक है, बोकारो स्टील प्लांट की स्थिति खराब थी। जनता ने सांसद और विधायक इसलिए चुना था कि समस्या का समाधान हो। इन्होंने एक और बात कहा कि विस्थापितों को नेताओं से बचना चाहिए, तो वो तो बच के सांसद के पास गए थे और जो मिनिस्टर के पास उन्होंने बजट बनाया, जो गजट बनाया, मिनट्स ऑफ गजट को विस्थापित के सामने आप खुलेआम रख दें, मिनट ऑफ गजट में क्या है विस्थापित का बात।
चलिए पूछते हैं पूछते हैं पूछते हैं, आखिर क्यों नहीं ये समस्या का निराकरण हो रहा है, समाधान क्यों नहीं हो पा रहा है?
समस्या का निराकरण के लिए हर जगह माने सेल के डायरेक्टर को और जो सेल के मंत्री हैं उनको भी विस्थापित, इन्हीं लोगों के विस्थापितों के नेता जी लोग अभी कुछ ही दिन पहले सांसद जी के साथ जाके दे के आए हैं, उस पर वार्ता चल रही है, उसका निराकरण बहुत जल्द से जल्द होगा। लेकिन कांग्रेस अपनी बात से मुड़ नहीं सकती है। इसको लूटने का काम इंटक के दो गुटों द्वारा किया गया और सेल को इस कगार पर ला दिया।
मयंक जी मयंक जी मयंक जी आरोप और प्रत्यारोप की बात सही है, मैं मैं चाहूंगा, मैं, मेरी बात सुन लीजिए।
और उसके बाद हमारे सांसद, हमारे सांसद ने, मैं बताना चाह रहा हूँ, हम, मैं बताना चाह, अभी <coughs> अभी एक साल पहले हमारे सांसद ने ही यहीं के विस्थापितों को डिप्लोमा में, डिप्लोमाधारियों को उनका ज्वाइनिंग कराया, जिसके लिए डिप्लोमाधारी एक सौ बासठ, एक सौ बासठ डिप्लोमाधारी जाके उनको धन्यवाद करके आए थे।
अभी अभी जो डिस्प्लेस की समस्या, जो विस्थापन की समस्या, उनका निराकरण
वो विस्थापित नहीं थे। मैं जो कह रहा चाह रहा हूँ कि क्या वो विस्थापित भाई आपके में से नहीं थे?
नहीं बिल्कुल सही, लेकिन क्या वो काफ़ी है? वो काफ़ी था क्या वो?
तो वो काफी नहीं था। तो जैसा जैसा जिनका आपका डिग्री रहेगा उसी हिसाब से तो मिलेगा ना।
नौकरी भी तो अपनी डिग्री के हिसाब से
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इनका अपना तर्क है, इनका अपना तर्क है। कुछ और लोग बताइए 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 बताइए, और कुछ लोग जो जो जी बताइए, सवाल पूछिए आप बहुत ही शॉर्ट में।
मेरा कहना है यहाँ का बोकारो एजुकेशन का हब है, ठीक है।
इनका सवाल तो सुन लीजिए।
बोकारो एजुकेशन का हब कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर इंटर के बाद कोई कॉलेज है नहीं, मेडिकल कॉलेज खोलने वाला था वो भी नहीं हुआ। ये बोकारो में जितना भी सी स्कूल जो स्कूल है, जितना साइड बुक्स साइड बुक्स जितना प्रोवाइड करता है उतना स्कूल में पढ़ाई नहीं होता है।
चलिए ठीक है, ठीक है, शिक्षा मैं बहुत, हम लोग बिल्कुल कार्यक्रम के अंतिम पड़ाव में पहुंच गए हैं। ये बताइए कि आखिर ये शिक्षा का हब था, लेकिन अभी जो स्थिति है वो इतनी बदतर क्यों है? बहुत शॉर्ट में, क्योंकि समय बिल्कुल भी कम है।
शिक्षा का हब अभी भी है।
सर एक भी मेडिकल कॉलेज नहीं है, जो खुलने वाला था वो भी नहीं खुला, इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं है, डिग्री कॉलेज,
जो मेडिकल कॉलेज है, जो मेडिकल कॉलेज आज तक तो इतना दिन में कभी खुलने का नहीं हुआ। पहला बार अगर शिलान्यास भी हुआ तो भाजपा गवर्नमेंट और यही सांसद द्वारा कराया गया। तो अब बनने में एक दिन में तो है नहीं कि बन जाएगा, दो चार पाँच साल समय लगेगा। अगले दो साल के अंदर मेडिकल कॉलेज भी बन के तैयार रहेगा और बोकारो के लड़कों को कहीं बाहर नहीं जाना होगा। और बाहर के लड़के जिस तरह से अभी भी बोकारो में आके पढ़ाई करते हैं उसी तरह से हमेशा करते रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल जी, शॉर्ट में, शॉर्ट में, शॉर्ट।
मेडिकल कॉलेज में आप मेडिकल कॉलेज में आपको जवाब में दे देता हूँ। चाईबासा में मेडिकल कॉलेज खुला, कोडरमा में मेडिकल कॉलेज खुला, दुमका में इन्हीं के शासनकाल में मेडिकल कॉलेज खुला। मेडिकल कॉलेज में इन्होंने मणिपाल को देने की बात क्यों कर रही है? सरकारी मेडिकल कॉलेज।
चलिए अब ये बोल रहे हैं कि अगले दो साल में हो जाएगा, तो बिल्कुल देखिए समय अब समाप्त हो चुका है। हम लोगों ने पिछले एक घंटे में तमाम लोगों से बातें की, तमाम जनप्रतिनिधि से उस-, उनके जवाब भी लिए। सत्ता पक्ष का ये कहना है कि बहुत सारी चीज़ें जो यहाँ नहीं हो पाई थी वो अब हुई हैं और आने वाले एक दो साल में तस्वीर बिल्कुल बदल जाएगी और यहाँ की जनता जो है, चाहे वो मूलभूत सुविधाएं हो, पानी बिजली सड़क की सुविधा हो या फिर विस्थापन की समस्या जो कि यहाँ की सबसे वि-, अ, विकराल समस्या है, उसका निराकरण ढूंढने में अब तक नाकाम रही है। जनता यहाँ की निराश है और अब, अब एक बार फिर जनता के पास मजबूत, अ, एक हथियार है वोट के रूप में, जिसका इस्तेमाल वो इस बार करेगी और जो भी प्रतिनिधि ने जैसा किया उसका हिसाब चुकता करेगी। dangal से फिलहाल मुझे दीजिए बोकारो से इजाज़त। मुझे मेरे सहयोगी कैमरामैन सूर्यकांत और पूरी टीम के साथ मैं नीलय सिंह आपसे इजाज़त चाहता हूं, लेकिन देखते रहिए KASHISH NEWS। नमस्कार।